हाई गाईज, वेलकम टो टेक्नोग्रेंज और मेरे पास बहुत सारे कोश्चन्स आए जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन पे कि सर हमने HTML फाइल एक बनाई है आपकी वीडियो देखके और हम इसको अब लाइव करना चाहते हैं ताकि वो दूसरे कंप्यूटर के अ स्टाट अपनी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं यह मेरी स्क्रीन और यहां पर अपना फोल्टर बना रखा है और मैंने इसके अंदर यहां पर देख सकते हैं और एक जिफ इमेज बना रखिए है और इस HTML वेब पेज के लिए मैंने एक वीडियो बना रखिए है अगर आपने मार्कु टैग यानि की नहीं देखिए तो आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा अब यह फाइल मैं लाइफ करने वाला हूं सबसे पहले क्या करेंगे हम जाएंगे यहाँ पर लिखेँगे net lify करेंगे हैं क्लिक करेंगे तो रॉधं के अपने इसके अपर अकांट बना रखा है or gern που to sign up करने तो आप sign up करेंगे यहां से ठीक है अगर आपके पास कोई एकांट है तो email से मैं करने वाला हूं तो मैं अपनी यहां पर email डालूँगा स्ट अधाइस और यहां पर पासवट डालूँगा औरते यहां पर मैं sign up कर लो हैicação risque ने हमारे पास एक link भेज दिया है verify के लिए अब अपनी हम mail login करेंगी क्योंकि netlify ने हमें confirmation email भेजा हुआ है ठीक है ठीक है तो यह देख सकते हैं आप netlify का email आ चुका है इसको verify कर लेते हैं एक बार verify email ठीक है यह verify कर रहा है अभी तो यहां पर दिखा रहा है your email is now verified यहां पर verified कर सकते हैं हम लोग नीचे जाएंगे जैसे आम युजिंग netlify फोर अपने क्लाइंट के लिए उसके लिए या स्कूल में हो आप या फिर अपना वर्क है कॉलिज में उसके लिए कर रहे हैं तो यहांने कि मैं यहां पर वर्क कर देता है ठीक है आई एम वेब डिजाइनर ठीक है मैं डाल देता हूं वेब डिजाइनर और आई वर्क एट कंपनी आफ अरे भाई मेरी टीम में भी बारा मेंबर हैं लेकिन मुझे बताना नहीं है किसी को थीक है अगर आपका बना हुआ है तो यहां पर आप इंपोर्ट भी कर सकते हैं अधर वाइस हमें क्या करना है और डेपलॉड़ी मैनुवड़ी ड्राप और ड्राइग यौर साइट आउट फोल्टर है आप देख सकते हैं यहां पर मैनुव में बहुत सारे मारे पास ऑप्शन्स हैं ओवर्यू, साइट, बिल्ट, प्लगिन, डोमेंज एड बहुत सारी चिज़े यहां पर अफ़्ेलेबल है बट हमें कहीं निगे जाना सिर्फ साइट में पर आप्शन्स हैं इसे बहुत सारे प्लैप्पॉर्म्स हैं जहां आप अपना प्रोजेक्ट अप्लोड कर सकते हो त है और इसके अंदर हम जाएंगे देखें हमारे पास दो फाइल है आप इंडेक्स.html और जो हमारे साथ में इमेज है बट यह बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट चीज है वह कैसे कई जब भी आप अपनी फाइल इंटरनेट के ऊपर डेपलॉय करते हो या फिर अपलोड करते ह हो तो आपकी एक में फाइल होनी चाहिए जो होस्टिंग सर्वर को पता लगे कि आपकी यह में फाइल है और वो में फाइल कैसे पता लगेगी जब आप फाइल का नाम रखोगे इंडेक्स ठीक है अगर पी एच्प में बना रहे हो तो इंडेक्स.php लेकिन हम तो html की ब है उसका नाम हमेशा इंडेक्स होना चाहिए तो गाइस मैंने यहां पर इंडेक्स लिख दिया है तो इसको क्या करेंगे अब अब यह हमारे पास फोल्डर है हम इसको ड्राइक करेंगे ठीक है और यहां पर अपलोड कर देंगे ठीक है छोटी से फाइल दो मिट के अंदर के उपर लाइफ कर दी है येस गाइस मैं भी दिखाता हूँ बट उससे पहले थोड़ी सी आपको इंफॉर्मेशन दे दू कि दुनिया में कोई भी जगे हो अगर आप अपना लिंक शेयर करते हो तो वह आपकी फाइल जो आपने बनाई है वो देख सकता है येस देख सकता ये आपका ये अप देख सकते हैं कि थोड़ा अलग सा लग रहा है आपको फ्री में होस्टिंग मिली है टो आपको थोड़ासा देखना पड़ेगा बट आपके लिए एक सरप्राइज है वो क्या है वो किru चेंज कर सकते हो जैसे कि मैं जाएंगा जाने पर यहां प्रstory लिखूंगा मैं टेकनो ब्रेंज ठीक है और मैं सेव कर दूँगा ठीक है अगर एविलेबल होगा तो आपका सेव हो जाएगा तो देखेंगे आप यहापको दिख रहा है टेकनो ब्रेंज.netlify.app तो आएगा यह अपना पर्मोशन तो करेगा लेकिन आपने उससे पहले है तो लिंक मैंने बताई दिया आपको आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में दोरों मिल दाएगा जाकर करो और कमेंट में लिखके बताना मज़ा आया नहीं आया अगर मैं इस एक और बहुत जादा सपोर्ट किया है जैसे कि मैं लाइक्स देखता हूं कॉमेंट्स देख वीडियो से बेनिफिट हुआ या नहीं या आपको कोई कॉश्चन या क्वेरी हो तो प्लीज मुझे कॉमेंट्स में लिखके जरूर बताना क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कॉमेंट्स करते हो प्यारे-प्यारे कोई कॉश्चन पूस्त क्वेरी किल अप यॉरसल विख टेकनोब्रेंज